हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Satyam Classes पे। आज के इस वीडियो में हम लोग अपने लघुगणक का पार्ट सेकंड करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने बहुत सारी चीजों को डिस्कस किया था। As you can see that, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग पिछले पार्ट में जाके देख सकते हो। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, हमने ये तीन नियम डिस्कस किए थे, फिर हमने लघुगणक के कुछ टाइप्स डिस्कस किए थे और मैंने बहुत सारी चीजों को डिस्कस क्वेश्चन भी करवाया था, तो आप लोगों ने किया था। जो लोग हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं वो चैप्टर फर्स्ट एंड सेकंड के लिए एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है deled second and third semester common topic, उसमें जाके आप विजिट कर सकते हो, क्योंकि सेकंड एंड फर्स्ट का एक कॉमन टॉपिक है अनुपात और समानुपात, और इसके पहले जो घातांक का चैप्टर है वो हमने खत्म कर लिया है। तो मोस्टली हमने चार चैप्टर फिनिश किया है। एक हो गया अनुपात का, दूसरा आपका हो गया समानुपात का, ठीक है, समानुपात का, तीसरा आपका हो गया तीसरा आपका हो गया घातांक का चैप्टर, और चौथा जो आपका चल रहा है उसका नाम है लघुगणक। अब आज इस लघुगणक का पार्ट सेकंड डिस्कस करने वाले हैं। सो इस पार्ट को डिस्कस करने के पहले मैं आपको कुछ चीजें फिर से रिवाइज करवा देना चाहता हूं, ध्यान से समझिएगा। पहला रूल जो हमने डिस्कस किया था यहाँ पे, वो रूल था फर्स्ट नंबर कि लॉग, अगर लॉग जो है बेस में, अगर बेस इक्वल है, अब ध्यान से समझिएगा, बेस इक्वल है, ठीक है, सॉरी पहले ये वाला रूल हमने डिस्कस किया था कि अगर लॉग दिया है तो इसको हम घातांक में कैसे लिख सकते हैं, तो मैंने आपको बताया था जो आधार है इसको ऐसे ही रहने दो, बाकी ये दोनों एक दूसरे से चेंज हो जाते हैं, यानी यक्स इसके पावर में आ जाएगा और वाई यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। दूसरा जो रूल था वो हमने कहा था कि अगर घातांक दिया है तो उसको लॉग में कैसे लिखेंगे, तो बहुत सिंपल सा था, मैंने बताया था आप लॉग लिख लीजिए, जो बेस दिया है यही बेस यहाँ पे लगा दीजिए और ये दोनों चेंज हो जाएंगे आपस में, यानी यहाँ पे y हो जाएगा और इसको यक्स लिखेंगे। पढ़ेंगे कैसे, log base a y, क्या पढ़ेंगे, log base a y is equals to x, log base a y is equals to x, इस तरह से हमने कहा। तीसरा जो मैंने रूल आपके सामने डिस्कस किया था वो था log x into y अगर दिया हो और बेस में कुछ ना दिया हो तो हम इसको लिख सकते हैं log x and plus log y। तो ये चीज ध्यान से समझिएगा कि अगर इस टर्म को, ठीक है, ये आप लिख सकते हो, तो ऐसे अगर कोई टर्म दिया हो तो उसको भी आप ये लिख सकते हो। एग्जाम्पल में समझिए, मान लीजिए मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं कि लिखा गया हो log 6, केवल log 6 लिखा गया, तो आप इसको लिख सकते हो log 3 into two, क्या लिख सकते हो? लॉग थ्री इंटू टू, तीन दुना छह, आराम से। अब यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई हो रहा है, तो मल्टीप्लाई के केस में ये ऐड करके लिखा जाता है, यानी log three plus log two. अच्छा, अब यहाँ पे जहाँ पे कोई बेस बेस नहीं होता वहाँ पे दस माना जाता है। दस क्यों माना जाता है दोस्तों? तो नोट डाल के लिख लीजिए अपनी कॉपी में। देखो जो चीजें मैं बोलता हूँ वो आप जरूर लिख लिया करो, क्योंकि मैं सारी चीजों को लिख नहीं पाऊँगा यहाँ पे। नोट डाल के आप लिख लीजिए कि हमारे यहाँ जो गणनाएँ होती हैं या हमारे देश में जितनी भी गणना होती है वो दशमलव प्रणाली के आधार पे होती है। किसके आधार पे होती है? दशमलव प्रणाली के आधार पे होती है। इसीलिए इनके बेस में जहाँ पे आपको कुछ दिखेगा नहीं उसे हम क्या लिख सकते हैं? उसे हम लिख सकते हैं दस। यहाँ पे मतलब यहाँ पे कोई बेस नहीं है तो यहाँ पे आप दस लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ भी कोई बेस नहीं है तो यहाँ भी आप क्या लिख सकते हो? दस लिख सकते हो। इस चीज को ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। ये चीज बहुत प्रॉपर तरीके से समझिएगा। तो एक रूल हमारा हुआ कि अगर मल्टीप्लाई में हम चीजों को लिखे हैं तो उसे हम कैसे लिख सकते हैं? ऐड करके लिख सकते हैं। चलिए चौथा रूल हम देखते हैं, ध्यान से पहले समझिएगा। तीसरा रूल हमने क्या डिस्कस किया कि अगर चीजें किसमें हो, मल्टीप्लिकेशन में हो, तो हम लॉग मान लीजिए a into B दिया हो तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? लिख सकते हैं log a plus log b। अब कुछ बच्चों का ये सवाल होगा कि सर मान लीजिए तीन स्टेप का दिया हो, तो भैया तीन स्टेप का दिया हो तब भी आप इसको लिख सकते हो। जैसे log a b into c दिया हो या d दिया हो, कोई दिक्कत नहीं है। जितने स्टेप में दिया हो उतनी बार हम प्लस करके लिखते जाएँगे। लॉग जैसे log a log b log c, ऐसे प्लस करके बिल्कुल सिंपल सा काम करना, ठीक है। चलिए चौथा रूल देखते हैं। तो रूल चौथा ये है कि जैसे यहाँ पे गुणा होकर के लिखने के बाद यहाँ पे प्लस लगता था, तो अभी अगर यहाँ पे ये चीज डिवाइड में दी गई हो, ये बेस नहीं है, ध्यान से समझिएगा, बेस यहाँ पे नहीं है, तो इसको हम लिख सकते हैं log base a minus log base minus log base b, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो इस तरह से हमारा चौथा रूल हुआ। And the most important rule, ध्यान से समझिएगा, मैंने अभी आपको बताया, मैंने अभी आपको बताया कि अगर किसी भी बे किसी भी संख्या का बेस ना दिया हो तो उसका बेस हम कितना लिखेंगे? उसका बेस हम दस लिखेंगे। तो अगर मान लीजिए हम यहाँ पे लिखते हैं लॉग वन, ठीक है, तो हमें इसकी वैल्यू तो पता नहीं है, तो अब यहाँ पे हम यक्स मान लेते हैं। तो बेस में हमने क्या बताया था कि यहाँ पे क्या लिखा जाता है, बेस में यक्स लिखा जाता है, सॉरी दस लिखा जाता है। फिर से समझिए, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ ले कि भैया लॉग एक का मान बता दो, ठीक है ना, तो आप मान लो उसको कितना हो गया, यक्स हो गया, मैंने मान लिया उसका मान यक्स हो गया। अब मैं आपको बताया हूँ थोड़ी देर पहले कि अगर बेस ना दिया हो, जैसे यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है बेस, तो इन बेस की जगह पे हम क्या मान लेते हैं, दस। इसका मतलब हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, दस।
ठीक है, अब इसको तुरंत आप घात में बदलो तो कितना हो जाएगा, ten to the power x is equals to one. अच्छा, किसी भी संख्या की घात कितनी रखी जाए कि उसका मान एक हो जाए, किसी भी संख्या की घात कितनी रखी जाए कि उसका मान एक हो जाए, तो बहुत सारे लोगों का आंसर आ गया होगा सर जीरो। इसका मतलब यक्स की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो। सो हमें एक कंक्लूजन निकलता है, ध्यान से देखिएगा रूल नंबर फाइव में, लॉग वन की वैल्यू ऑलवेज क्या ली जाएगी, जीरो ली जाएगी। बहुत ध्यान से समझिएगा, लॉग वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिएगा कैसे हुई, ये आप नोट कर सकते हो पूरा रूल, ये पांचवा जो दिया गया है ये आप नोट कर सकते हो। अब इसी के लगे हाथ एक और रूल पढ़िए, आज लॉग का मैं सारा रूल खत्म कर दूंगा। एक और रूल देखिए कि अगर मान लीजिए आपसे पूछा गया कि लॉग, ठीक है, लॉग जीरो की वैल्यू कितनी होगी, तो लॉग जीरो की वैल्यू कितनी होगी, तो आप फिर इसको मान लो यक्स होगी। ठीक है, अब ध्यान से समझिए <clears throat> कि यहां पे बेस में क्या होगा, दस होगा, तो दस जब होगा तो इसके पावर यक्स लिखेंगे एंड यहां पे क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो अब किस, इस पे कितनी घात लिखें कि उसका मान जीरो हो जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब यक्स is not possible, और जो चीज not possible होती है वो आप ट्रिग्नोमेट्री के सेक्शन में देखे होंगे इनफाइनाइट कहीं कहीं लिखी जाती है, बट एक्चुअल में वो क्या होता है, not possible होता है। ऐसा हम कोई चीज नहीं लिख सकते हैं पावर में जिससे हम जीरो बना सके उसे। क्लियर? तो ये भी नोट कर लीजिएगा, ये not possible के टर्म में आता है। एंड इसके साथ ही साथ हम एक और रूल देख लेते हैं, सातवां नंबर रूल, ये लास्ट है। ठीक है, अगर आपको लॉग इस फॉर्म में दिया हो, m to the power n दिया हो, तो आप इसको कैसे लिख सकते हो? तो बहुत सिंपल सा काम करना है। ये जो n है, जो पावर में आपको चीजें दिखेंगी, उसको आप सबसे पहले लिख लीजिए, फिर लिखिए लॉग एंड यम। तो ये है एक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट रूल। तो आपके सामने दो तीन चार रूल बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपको याद होने चाहिए। जैसे मैं फिर से एक बार ब्रीफ कर देता हूं, जैसे नंबर फर्स्ट रूल हमें याद होना चाहिए क्या, कि अगर लॉग a into B है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, प्लस के साथ, यानी log a plus log b। Clear? इसी तरह से अगर हम ले लेते हैं लॉग a divided b, तो हम इसको लिख सकते हैं log a minus log b। Clear हो गया? इसी तरह से तीसरा रूल अगर हम देख लेते हैं, लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, तो जीरो होती है। चौथा रूल हमने ले लिया कि लॉग, ठीक है, अगर हमने चौथा रूल ले लिया क्या, लॉग M to the power n, तो इसको हम लिख सकते हैं n into log m। तो ये चीज आपको चारों तो बिल्कुल जुबान पे याद होनी चाहिए। उसके बाद मैंने कल के वीडियो में यानी लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस किया था जो कि लॉग से घात में कैसे बदलते हैं। अगर लॉग बेस टेन यहाँ पे हंड्रेड लिखा है इक्वल्स टू टू लिखा है तो हम इसको लिख सकते हैं ten to the power two is equals to hundred. इस तरह से घात में बदलते हैं। और घात से लॉग में कैसे बदलते हैं ये भी मैंने आपको बताया था। Ten to the power minus three को हम वन अपान वन थाउजेंड लिख सकते हैं, ठीक है। इसको लॉग में कैसे बदलेंगे, आप सिंपल सा लॉग लगाइए, जो बेस दिया हो वो बेस लिख लीजिए, उसके बाद इस वैल्यू को इधर लिख लीजिए यानी वन अपान वन थाउजेंड लिख लीजिए, और इस वैल्यू को इधर कर दीजिए यानी is equals to minus three कर दीजिए। तो ये सिंपल सा मैंने डिस्कस किया था। लॉग का पूरा चैप्टर आपका इसी के अंदर फिनिश होने वाला है दोस्तों। So let's start our session. चलिए, तो मैं एक एक टर्म को आपको तोड़ के बताऊंगा बहुत ध्यान से, और जिसको आ रहा हो वो लोग आंसर करते रहेंगे, ठीक है। एक एक टर्म को, टर्म का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए आपका लॉग ट्वेल्व दिया है, तो सबसे पहले हम इसको तोड़ना सीखते हैं। तो ये कैसे टूट सकता है, ये टूट सकता है लॉग बारह को हम लिख सकते हैं two into two into three. तो ये छोटा सा टर्म है जो मैंने आपको तोड़ा। अब इसको लिख सकते हैं हम लॉग, सब जगह गुणा हो रहा है, तो log two plus log two plus log three. तो ये कंफ्यूज मत होया करो कि सर कहीं कहीं आप कैपिटल लिख रहे हो कहीं स्मॉल, इससे कोई दिक्कत नहीं है, आप स्मॉल कैपिटल जो मन करे वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये टूट सकता है। क्लियर हो गया? अच्छा, अब एक चीज और समझिएगा, अभी ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं है, मैं आपको एक तोड़ना सिखा रहा हूं कैसे चीजों को लिखते हैं। एक और चीज समझिएगा कि जैसे कि आपको अगर दिया गया हो लॉग फोर, फिर लिखा गया हो प्लस लॉग थ्री, ध्यान से समझिएगा, तो यहां पे आपको क्या दिख रहा है, प्लस हो रहा है। तो अब इस रूल को आपको पहला रूल यही पढ़ाया गया ना, log a into log b, तो इसको लिख सकते हो log a plus log b। तो मैंने क्या बताया था कि आपको रिवर्स चलना आना चाहिए, मतलब अगर ये कहीं दिया हो तो इस वैल्यू को हम ये भी लिख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो log four plus log three लिखा है, तो इसको हम लिख सकते हैं log फोर इंटू थ्री। क्यों? क्योंकि भैया a की जगह पे क्या है, चार है, b की जगह पे क्या है, तीन है। तो जब इस वैल्यू को a into B लिख सकते हैं तो इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, चार गुणे तीन लिख सकते हैं। क्लियर? और इस चीज को हम क्या लिख सकते हैं, log twelve. ठीक है, तो आप देखो कि अगर हम इसको लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, तो बहुत सिंपल सा log two into two into three यानी कि log twelve. तो आप देख रहे हो वही चीजें मिल रही हैं हमें बार बार। इसका मतलब अगर मैं एक एग्जांपल दूं log twenty five को आप क्या लिखोगे, तो आप लिख सकते हो log five into five, log five into five, और इसी चीज को आप लिख सकते हो log five plus log five.
अब ध्यान से समझिएगा कि अगर मैं रिवर्स चलूं तो मैं इसी चीज को फिर से देखो ए और बी की जगह पे पांच पांच है तो ये लिख सकता हूं और इसको गुणा करा के ये लिख सकता हूं। अब मैं थोड़ा सा आगे चलूं तो आपको पता है जैसे यक्स प्लस यक्स जो होता है, हो सकता है आपको थोड़ा सा बाउंस करे, बस ध्यान से समझिएगा, यहीं पे आपको पकड़ना है। यक्स प्लस यक्स कितना होता है, टू यक्स होता है। इसी तरह से log five and log five मिलके कितना हो गया, टू टाइम्स लॉग फाइव। और मैंने अभी लास्ट रूल बताया है कि अगर log m to the power n दिया हो तो उसको आप लिख सकते हो n into log m, ठीक है ना। तो इसी तरह से मैं फिर से दिखाता हूं दोस्तों, मैंने आपको दिया था log 25, तो इसका एक तरीका तो ये है, ध्यान से समझिएगा, एक तरीका क्या है, log 5 इंटू फाइव आपने कर लिया, फिर इसको आपने क्या कर दिया, log 5 plus log 5 आपने कर दिया, एंड इसको फिर आपने लिख दिया 2 टाइम्स log 5। क्लियर। दूसरा तरीका क्या है कि log 25 को आप लिख सकते हो 5 का स्क्वायर, और मैंने अभी आपको एक रूल बताया है कि log m to the power n अगर दिया हो तो इसको लिख सकते हो n into log m। Clear है। तो इसी तरह से log 5 to the 5 to the power 2 है तो इसको लिख सकते हैं हम 2 इंटू log 5। तो आप देखो अगर ऐसे चलोगे या ऐसे चलोगे लास्ट में आंसर वही मिलना है, बट ये सिस्टम बड़ा लंबा है और ये सिस्टम बड़ा छोटा है, तो आपको याद होना चाहिए प्रॉपर तरीके से, ठीक है। अब एक और कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, फिर क्वेश्चन करेंगे। अब कॉन्सेप्ट ये है कि मान लीजिए मैं लिख दिया log 8 एंड मैंने लिख दिया माइनस log 2, तो मैंने आपको क्या समझाया कि भैया सेकंड रूल याद करो कॉपी में देख के। मैंने आपको समझाया log a upon b अगर दिया हो तो उसको लिख सकते हो log a minus log b, लिख सकते हो। तो ऐसी कंडीशन में यहां पे देखो a minus B दिया है ना माइनस के साथ, तो इसी तरह से a की जगह पे क्या है 8 है और b की जगह पे क्या है 2 है। तो जब हम इस केस को ये लिख सकते हैं तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं log eight upon two is equals to कितना, log 4। क्लियर हुआ? तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। क्लियर? अब देखिएगा ध्यान से क्वेश्चन, बहुत ध्यान से समझिएगा। तो क्वेश्चन में आपको दिखा होगा तीन सिंबल, एक प्लस है एक माइनस है। आपको परेशान नहीं होना है, पहले आप आराम से दोनों प्लस को रिलेशन में ला लो। तो प्लस में मतलब हो गया कि इन दोनों का क्या कर देंगे हम, गुणा कर देंगे, तो हमारा हो जाएगा log 12 into 3।
माइनस कितना हो गया? लॉग ट्वेंटी सेवन। अच्छा बारह और तीन का गुणा कराओगे तो कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा छत्तीस माइनस लॉग कितना हो गया? ट्वेंटी सेवन। ऐसे आराम से बिल्कुल करना है। अभी माइनस है तो माइनस का मतलब क्या हो गया? ये बटे में हो जाएगा, यानी छत्तीस बटे कितना हो गया? सत्ताईस। ठीक है ना? तो अब तीन से आप देखो, तीन से आ, या नौ से काटो तो नौ चौको कितना हो गया? छत्तीस, और नौ तिया कितना हो गया? सत्ताईस। तो इस तरह से आंसर कितना हो गया? Log four divided by three, या आपका मन करे तो आप इसको ये भी लिख सकते हो log four minus log three. Clear? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये तो बहुत आसान है। यहाँ पे देखो log a square b cube c to the power four, तो आप एल एच एस उठा लो। एल एच एस बहुत सिंपल से तरीके से क्या हो जाएगा? Log a square b cube and c to the power four. तो इसको आप लिख सकते हो, देखो यहाँ पे गुणा हो रहा है, यहाँ पे गुणा हो रहा है, तो इसको आप लिख सकते हो log a square plus log b cube plus log c to the power four. फिर मैंने आपको एक रूल बताया, रूल क्या? Log m to the power n को आप लिख सकते हो n into log m। तो अब देखो यहाँ पे n की जगह पे क्या है? दो है, तो उसको हम लिख सकते हैं two times log a plus इस यहाँ पे क्या है? तीन है, तो यहाँ पे थ्री टाइम्स लॉग b, और यहाँ पे क्या है? चार है, तो यहाँ पे हो जाएगा four times log c। Clear हो गया? और यही जो सेक्शन है यही क्या है? आर एच एस है। ठीक है? और दोस्तों आज आपको पता चला होगा कि अब जो d.el.ed के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो ट्वेल्थ लेवल के पूछे जाएंगे। और कुछ और बदलाव हो रहा है कि d.el.ed में जो प्रवेश होता है, ठीक है, जैसे आप लोगों का तो बहुत अच्छा है, ठीक है, अब आप परेशान हो गए होंगे सर बारहवीं लेवल के यानी कि सब कुछ पूछा जाएगा, तो इतना कुछ परेशान नहीं होना है, पहले ध्यान से सुनिए। अब जो प्रवेश होगा वो होगा एंट्रेंस एग्जाम के बेस पे, एंट्रेंस एग्जाम होगा इसका और उसके बेस पे प्रवेश होगा, ऐसा सुनने में आया है। एंड मे बी मार्च में इसका नोटिफिकेशन आ जाए कि किस तरह से उसका एंट्रेंस एग्जाम होगा, सिलेबस क्या होगा। तो मैं उसके सिलेबस की पूरी तैयारी अपने इस चैनल पे कराऊंगा। तो जो लोग भी आपके अगल बगल घर के या और कहीं के रिलेशन के लोग हैं जो इस चीज की तैयारी करना चाहते हैं, उनको बता दीजिए इस चीज के बारे में, और वो आप अभी से जुड़ सकते हैं। जैसे ही मेरे पास सिलेबस आएगा मैं उसके एंट्रेंस एग्जाम पूरी तैयारी करवाऊंगा, ठीक है।
और रही बात बारहवीं की, तो अब तक जो पेपर हो रहा है वो ऐसे ही होगा, यानी आप लोगों के सेमेस्टर्स के जितने पेपर हैं वो ऐसे ही होंगे। अब जो लोग ज्वाइन करेंगे उनके जो सेमेस्टर के पेपर होंगे वो टफ होने जाने हैं। तो इसलिए आप अपने जो भी नात रिश्तेदार हैं, आप बीटीसी करके आपको पता चल गया होगा कि कितनी अच्छी चीज है और कितनी मेहनत से करनी पड़ती है, ठीक है। तो उनको आप अच्छे से समझा दीजिएगा, अगर उनको करना हो तो मेहनत के लिए तैयार रहें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया गया है दो पर घात पचास में अंकों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो बहुत सिंपल सा है, इसमें आप क्या करो, पहले लॉग ले लो, ध्यान से समझिएगा, लॉग ले लो तो क्या हो जाएगा, log two to the power fifty. अच्छा, अब घात पे पचास है तो पचास बाहर, और क्या लिखा जाएगा, लॉग टू, और लॉग टू की वैल्यू कितनी है, ये है, तो वहां पुट कर दो, तो पचास गुणे जीरो दशमलव तीन जीरो एक जीरो तीन गुणा कराओगे तो ये जीरो से, यानी जो पचास के पास जीरो है उस जीरो से, ठीक है, इस जीरो से ये जो दशमलव है ये यहाँ आ जाएगा, तो ये हो जाएगा पांच गुणे तीन दशमलव जीरो एक जीरो तीन। अब गुणा करा दो तो पांच से जब गुणा कराओगे तो पांच तीन पंद्रह बचा एक, तो यहाँ पे फिर पांच का जीरो में गुणा कराओगे तो यहाँ पे एक हो जाएगा, फिर पांच एक कम कितना हो गया पांच, फिर जीरो एंड पांच तीन पंद्रह। तो देखिए पंद्रह के बाद भी कुछ डिजिट्स हैं, इसलिए ये टोटल अंकों की संख्या यहाँ पे कितनी हो जाएगी, सोलह हो जाएगी। मतलब पंद्रह से थोड़ा सा भी ज्यादा अगर डिजिट हमें मिल रही हैं तो वो हमारी कितनी हो जाएगी अंकों की संख्या सोलह। इसी तरह से इसका आंसर आप लोग खुद बताओगे मुझे कमेंट करके, बिल्कुल इसी तरह से क्वेश्चन लगेगा। चलिए नेक्स्ट दिया गया है, सिद्ध कीजिए कि ये इसके बराबर है। तो ये सारे क्वेश्चन आपके होमवर्क हैं, आप लगा के रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, एट्थ, नाइन्थ, फिर उसके बाद टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, इतने क्वेश्चन जो हैं वो आपके क्या हैं, होमवर्क हैं, इनको आप लगाइएगा और फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इन सारे क्वेश्चंस की सीरीज को फिनिश करेंगे एंड लास्ट हम लोग लॉग का पूरा सेक्शन को कंप्लीट करेंगे कल के वीडियो में, ठीक है। तो तब तक के लिए thank you, thank you so much.